Hello everyone, I am priyankagaurr. Welcome back to my channel LearningWithPace. हम लोग progressive education के बारे में बात कर रहे हैं। इसमें हमने ऑलरेडी प्रिंसिपल्स एंड कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लिए। अब हम एजुकेशनल थिंकर्स के बारे में बात करेंगे। वन बाय वन करके हम सभी एजुकेशनल थिंकर्स को पढ़ेंगे। आप मेरे साथ Instagram, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। दोनों के यूज़र नेम मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो ये है जीन जैकूज रूसो। इनका लाइफ स्पैन है 1712 से लेकर 1778 तक का। अब टेट के हिसाब से आपको इन एजुकेशनल थिंकर्स को कैसे पढ़ना है, कैसे याद रखना है। देखो, एग्जामिनर आपसे जो भी क्वेश्चन पूछेगा वो इनकी आइडियोलॉजी से पूछेगा। आइडियोलॉजी का मतलब होता है थिंकिंग, थॉट प्रोसेस, इनका बिलीफ सिस्टम, ठीक है, कि ये क्या सोचते थे। सो, जो रूसो हैं ये एजुकेशनल थिंकर्स में काफ़ी फेमस हैं। अगर progressive education में जितने भी हम एजुकेशनल थिंकर्स की बात करें, जॉन लॉक, जॉन डुई, इसके अलावा महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, इन सभी एजुकेशनल थिंकर्स में फेमस हैं एक जीन जैकूज रूसो। इनके जो आइडियाज़ थे, इनके आइडियाज़ जैसे कि स्कूल सिस्टम कैसा होना चाहिए, बच्चों को कैसे पढ़ाना चाहिए, एजुकेशन सिस्टम कैसा होना चाहिए, तो इनके जो ये आइडियाज़ थे, इन आइडियाज़ ने एजुकेशनल थियोरी को काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया था। तो जीन जैकूज रूसो किस चीज़ में बिलीफ रखते थे? ये कहते थे कि भाई जो स्कूल सिस्टम है इसमें नेचुरलिज्म होना चाहिए। So is associated with the naturalist school of philosophy. तो नेचुरलिस्ट का मतलब है नेचुरलिज्म। तो नेचुरलिज्म में बिलीव रखने वाले जितने भी एजुकेशनल थिंकर्स थे उनका ये कहना था कि भाई जो बच्चे हैं ना उनको नेचर में रहने दो, नेचर में डेवलप होने दो, नेचुरल एनवायरनमेंट में नेचुरल तरीके से ग्रो होने दो। तो यहाँ पर ये नेचर में किसको सिग्निफाई करते हैं? Mountain, streams, trees, dews, sunshine, rain, animals, ठीक है। तो ये कहते थे कि भाई बच्चों को नेचुरल एनवायरनमेंट में पढ़ने दो, ठीक है। तो जितने भी एजुकेशनल थिंकर्स थे जो नेचुरलिज्म में बिलीफ रखते थे वो ये कहते थे कि बच्चों को नेचर में रहने दो, नेचर में ग्रो होने दो, ओके, क्योंकि नेचुरलिज्म से क्या निकल कर आया? नेचर, और नेचर से ही क्या बन गया? नेचुरलिज्म। देखो ये ध्यान रखना, एक चीज मैं बता देती हूँ, थोड़ी सी आउट ऑफ कंटेक्स्ट है बट पता होनी चाहिए। किसी भी किसी भी वर्ड के पीछे जो लास्ट में ये इज्म लगता है ना, जैसे कि नेचुरलिज्म, सोशलिज्म, है ना, इज्म का मतलब होता है कि वो थॉट प्रोसेस को दिखाता है कि भाई सामने वाले का सोचने का तरीका क्या है, राइट। तो इसलिए हम इज्म वर्ड लगाते हैं।
एनीवे, आगे पढ़ो। आगे आपको ध्यान रखना है कि जीन जैकूज रूसो ये कहते थे कि जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या समझे? यहाँ पर आपको समझना यह है कि रूसो ने भी ये कहा कि एजुकेशन चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए, ना कि टीचर सेंटर्ड। एंड इसके अलावा इन्होंने कहा कि एजुकेशन में जितने भी प्रोसेस हैं, चाहे तो वो करिकुलम हो मतलब पाठ्यक्रम हो, या पेडागोजी हो, या फिर कोई भी एक्टिविटी हो, सारी की सारी चीजें बच्चों के इर्द गिर्द होनी चाहिए, चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए। एंड अगर एजुकेशन सिस्टम, करिकुलम, पेडागोजी या स्कूल के जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो बच्चों के इर्द गिर्द होंगी तो उससे होगा ये, it will facilitate development of the mind and personality. मतलब ये चीज़ें जो हैं बच्चे की माइंड एंड पर्सनैलिटी को डेवलप करेंगी। अब देखिए जीन जैकूज रूसो जो थे वो ये कहते थे कि भाई एजुकेशन जो है ना वो नेचर के पास होना चाहिए, क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होना चाहिए, मतलब नेचुरल एनवायरनमेंट में एजुकेशन होना चाहिए एंड बच्चों को खुद ब खुद नेचुरल एनवायरनमेंट में ग्रो होने दो विदाउट एनी ह्यूमन इंटरवेंशन। कि बच्चों को अगर आप नेचर के साथ बड़ा होने दोगे बिना किसी ह्यूमन इंटरवेंशन के तो बच्चे अच्छे से डेवलप करेंगे, ठीक है। And he believed that education should be available accordance to nature of each human being. हर एक ह्यूमन बीइंग के अकॉर्डिंग, उनके नेचर के अकॉर्डिंग एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए, राइट right? इसके अलावा इन्होंने ये कहा it should not be imposed और गिवन अथॉरिटेटिवली। तो इन्होंने कहा कि जो एजुकेशन है ना वो नेचुरल तरीके से होनी चाहिए, ना कि इम्पोज्ड हो। तो ये कहते थे इम्पोज्ड एजुकेशन गलत है या फिर कोई अथॉरिटेटिव एजुकेशन जो है वो गलत है। बच्चे को बच्चे के नेचर के हिसाब से पढ़ाओ, ठीक है। यहाँ लिखा हो ना, बच्चों को बच्चों के नेचर के हिसाब से ग्रो होने दो, वो भी नेचुरल वे में। एंड इन्होंने फिर ये कहा कि अगर हम बच्चों को नेचर के साथ ग्रो होने देंगे तो उससे होगा ये कि मैन एंड नेचर दोनों के बीच में हार्मनी आएगी, पीस आएगा, ठीक है। नेक्स्ट, इनके जो आइडियाज थे, जैसे कि अगर हम इन दोनों पॉइंट को देखें तो एक आइडिया ये निकल कर आता है कि भाई जो जो रूसो थे वो कहते थे कि नेचर के साथ बच्चों को जो है ग्रो होने दो एंड इनफैक्ट एजुकेशन ऐसा होना चाहिए जो हर एक ह्यूमन बीइंग के नेचर के अकॉर्डिंग होना चाहिए एंड एजुकेशन इम्पोज्ड नहीं होना चाहिए। इसके अलावा जो बच्चे हैं उनको नेचुरल एनवायरनमेंट में ग्रो होने दो ताकि मैन एंड नेचर दोनों के बीच में हार्मनी हो। तो इस आइडियोलॉजी को क्रिटिसाइज भी किया गया। क्यों किया गया? इसलिए किया गया क्योंकि कई लोगों ने ये कहा कि जो रूसो है ना वो प्रिमिटिव कोचिंग मेथड को सपोर्ट कर रहे हैं। अब प्रिमिटिव कोचिंग मेथड का मतलब क्या है?
कि भाई जो पहले कोचिंग दी जाती थी, कैसे दी जाती थी? बरगद के पेड़ के नीचे बच्चों को बिठा दिया जाता था, टीचर उनको पढ़ाती थी, ठीक है। तो इसीलिए कुछ लोगों ने रूसो को जो है क्रिटिसाइज किया ये कहकर कि भाई रूसो जो है ना वो इस सिस्टम को इस सिस्टम को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं कि भाई नेचर के अंडर जो है बच्चों को बिठा दो, जैसे पेड़ के नीचे सभी बच्चों को बिठा दो और टीचर उनको पढ़ाती रहेगी। तो इसीलिए रूसो को क्रिटिसाइज भी किया गया, क्योंकि लोगों ने ये कहा कि ये प्रिमिटिव कोचिंग मेथड में बिलीफ रखते हैं, जैसे कि अंडर अ ट्री, बरगद के पेड़ के नीचे या फिर प्रकृति की गोद में बच्चों को बिठाओ और इनको पढ़ाओ, राइट। तो इसीलिए इनको क्रिटिसाइज भी किया गया। अब आगे रूसो के और आइडियाज देखो। रूसो ने फॉर्मल एजुकेशन प्रोसेस को क्रिटिसाइज किया and he said that these process are hindrances to creative learning because they suppress the natural ability of the child. Hindrance का मतलब होता है स्टॉप, एंड फॉर्मल एजुकेशन का मतलब हुआ कि स्कूल में बच्चे जाते हैं, एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग उनको पढ़ाया जाता है, टीचर आकर उनको पढ़ाती है। तो ये जो फॉर्मल एजुकेशन था ना, इसको रूसो ने क्रिटिसाइज किया, क्योंकि इन्होंने ये कहा कि बच्चों को जब हम फॉर्मल एजुकेशन देते हैं तो होता यह है कि हम बच्चों को अपने हिसाब से ढालते हैं, ना कि बच्चों को खुद नेचुरल वे से ढलने देते हैं, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जब हम बच्चों को फॉर्मल एजुकेशन देते हैं तो ये एक तरीके का हिंड्रेंस है, एक तरीके का एक स्टॉपेज है to the creative learning of the children, क्योंकि बच्चे जो है इस फॉर्मल एजुकेशन में नेचुरल तरीके से ग्रो नहीं कर पाते, बल्कि नेचुरल जो बच्चों के जो एबिलिटीज़ है, जो कैपेबिलिटी है, उनको हम दबा देते हैं, सप्रेस कर देते हैं फॉर्मल एजुकेशन में। तो इसीलिए इन्होंने ये कहा कि बच्चों को खुद ब खुद ग्रो होने दो नेचर में, and he favoured the education which nurtured the child innate talent. तो इन्होंने कहा कि एजुकेशन ऐसा होना चाहिए जिसमें बच्चों के इनेट टैलेंट को, इनेट का मतलब समझ गए, जो उनके जन्मजात टैलेंट है उनको ग्रो किया जाए, उनको नर्चर किया जा सके। तो यहाँ पर ऑल एंड ऑल आपको समझना यह है कि रूसो ने ये कहा कि फॉर्मल एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, बल्कि एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जिसमें बच्चों के इनेट टैलेंट को, इनेट एबिलिटी को या नेचुरल एबिलिटी को आगे ग्रो किया जाए, डेवलप किया जाए, नर्चर किया जाए। एंड अगर हम बच्चों को फॉर्मल एजुकेशन देते हैं, एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग टीचर आकर पढ़ाती है, तो इससे होता यह है कि जो बच्चों की क्रिएटिव लर्निंग है, बच्चों की जो नेचुरल एबिलिटी है, वो सप्रेस हो जा हो जाती है, मतलब वो ख़त्म हो जाती है। फिर इन्होंने यहाँ पर टीचर का रोल भी बताया। इन्होंने कहा जो टीचर है वो फैसिलिटेटर है।
अब फैसिलिटेटर का मतलब ये होता है कि आप बच्चों को अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करो, बस बच्चे अपने आप ग्रो होते जाएंगे, ठीक है। Teacher have to understand that children are not a passive receiver. फिर रूसो ने ये कहा कि टीचर को ये समझना चाहिए कि बच्चे पैसिव रिसीवर नहीं है, बल्कि वो एक्टिव पार्टिसिपेंट है एजुकेशन सिस्टम में। तो इन्होंने यहाँ पर एक डेमोक्रेटिक एजुकेशन को सपोर्ट किया। इन्होंने कहा कि बच्चों को एक्टिवली पार्टिसिपेट करने दो एजुकेशन सिस्टम में, बच्चों को क्वेश्चन पूछने दो, बच्चों को अपने हिसाब से ग्रो होने दो, बच्चों के ओपिनियन को रिस्पेक्ट करो। तो इन्होंने कहा कि एक टीचर ऐसी होनी चाहिए जो बच्चों को इंपॉर्टेंस दे, ठीक है। अब आगे देखो, Transaction of knowledge should be organized in such a way that child should feel ownership for the learning. फिर इन्होंने कहा कि बच्चों को एजुकेशन सिस्टम में इस तरीके से, अ, डेवलप होने दो, इस तरीके से ग्रो होने दो कि उनको ना अपनी लर्निंग में ओनरशिप महसूस हो। अब ओनरशिप कैसे महसूस होगी? जब बच्चों का एक्टिव पार्टिसिपेशन होगा क्लासरूम में या एजुकेशन सिस्टम में। Children should take responsibility of learning and knowledge they constructed because nothing will be given, all will be constructed and developed by the children. अब देखो फिर से इन्होंने क्या बात की, रूसो ने कहा कि जो एजुकेशन है ये अथॉरिटेटिवली नहीं होनी चाहिए, इम्पोज्ड नहीं होनी चाहिए, बल्कि बच्चों को जो है खुद ब खुद ग्रो होने देना चाहिए, अपनी नॉलेज का, अपनी लर्निंग का निर्माण, उन, मतलब कंस्ट्रक्शन उन्हें खुद करना चाहिए, क्योंकि learning and knowledge it will not be given, बल्कि ये क्या होगा, बच्चों के द्वारा खुद कंस्ट्रक्ट होगी। और जब बच्चे खुद कंस्ट्रक्ट करेंगे, मतलब अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करेंगे, तो बच्चे लर्निंग में ओनरशिप महसूस करेंगे कि भाई हाँ, मैंने सीखा, मैंने ये काम किया, ठीक है। Rousseau believed that this can be achieved only through an educational approach that is not merely based on acquiring given knowledge but on the system that does it in a child centric way. तो यहाँ पर रूसो कहते हैं कि भाई बच्चों को हम इस तरीके से तभी पढ़ा सकते हैं कि भाई बच्चे स्वयं ज्ञान का निर्माण करें, स्वयं लर्न करें, खुद ब खुद नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करें। ये तभी हो सकता है जब एजुकेशन कैसी हो, चाइल्ड सेंट्रिक वे, सेंट्रिक वे से हो, मतलब चाइल्ड सेंटर्ड हो। अब लास्ट में हम इनके आइडियाज को कैसे कंक्लूड कर सकते हैं कि इन्होंने चाइल्ड सेंट्रिक एजुकेशन को प्रमोट किया एंड इन्होंने ये कहा कि learners role is more active, कि जो बच्चे हैं उनका रोल एक्टिव है, प्रोमिनेंट होना चाहिए एंड उनको खुद ब खुद अपने ज्ञान का निर्माण करने दो ताकि वो लर्निंग में ओनरशिप महसूस कर पाए। तो इस तरीके से होगा ये कि बच्चे नेचुरली ग्रो करेंगे अपने नेचर के हिसाब से।
तो यहाँ पर ऑल एंड ऑल रूसो ने फॉर्मल एजुकेशन को डिस्कार्ड किया एंड ये कहा कि बच्चों को नेचर में नेचुरल वे से ग्रो होने दो एंड हर एक बच्चे के नेचर के अकॉर्डिंग उसे ग्रो होने दो, इम्पोज मत करो कुछ भी। ठीक है, आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। वैसे एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, हर एक एजुकेशनल थिंकर्स के कुछ ना कुछ आइडियोलॉजी आपको सेम मिलती नजर आएंगी, तो ध्यान रखना, कुछ कुछ चीज़ें आपको इसमें ध्यान रखनी है जो अलग अलग, पर आइडियोलॉजी सबकी अलग थी। जैसे कि ये नेचुरलिज्म में बिलीफ रखते थे रूसो, उसी तरीके से आप महात्मा गांधी की आइडियोलॉजी बिल्कुल अलग देखोगे तो आपको भी पता चलेगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं Next Video में। Till then bye bye, thank you so much for watching this video, thank you.